Hi everyone, this is Asif Taj and welcome back to the JavaScript Master Course. और इस लेक्चर में मैं अगेन आपको functions के बारे में पढ़ाऊंगा और functions में हम दो इंपॉर्टेंट चीज़ें डिस्कस करेंगे, एक जो कि वॉइड functions होते हैं और दूसरा जिनकी रिटर्न टाइप होती है। इन दोनों में डिफरेंस क्या है, इनका पर्पस क्या है और इन दोनों की इंपॉर्टेंस क्या है, इसको हम बहुत डिटेल में स्टडी करेंगे। तो अभी तक आपने अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा मेरा व्हाट्सएप का चैनल और Facebook का ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो लास्ट लेक्चर मैंने आपको बताया था कि functions आप कैसे डिक्लेयर करते हैं। function कीवर्ड, then आपके function का name, for example subtract, right, and then आप इसको कुछ आर्गुमेंट पैरामीटर्स पास कर सकते हैं, लेट्स से एक्स या वाई, देन आपकी यहाँ पर बॉडी आ जाती है, राइट, और बॉडी में आप इसको कंसोल कर देते हैं, कंसोल डॉट लॉग और एक्स प्लस वाई यहाँ पर आप मैसेज प्रिंट कर सकते हैं, राइट, जो भी आप प्रिंट करवाना चाहते हैं, और यहाँ पर आप, आप इसको एक्स प्लस वाई, राइट, और अब आप इसको यहाँ पर कॉल कर लेंगे इस तरह से, राइट। ये हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था। अब इसको अगर आप यहाँ पर इसको रन करें तो इसका आंसर आ जाएगा नैन आ रहा है, बिकॉज हमने इसको कोई आर्गुमेंट पास नहीं किया, राइट। तो टू और थ्री हम पास कर देते हैं, दोबारा से रन करते हैं तो अब देखें इसको वैल्यू हमने पास कर दी तो यहाँ पे वैल्यू आ गई। अब एक प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम पता है क्या है? प्रॉब्लम ये है कि अब अगर मैं चाहता हूँ, देखें अगर आप इस function की डेफिनेशन यहाँ पे क्लिक करें ना तो ये देख रहे हैं यहाँ पर क्या लिखा हुआ आ रहा है, वॉइड, राइट। तो हमारे पास दो दो टाइप के functions होते हैं। अगर आप एक्सट्रीम राइट पे देखें टॉप पे तो आपके पास वॉइड लिखा हुआ आ रहा है। तो हमारे पास वैसे इन जनरल और JavaScript में भी दो टाइप के functions होते हैं। एक होते हैं वॉइड जिनकी कोई रिटर्न टाइप नहीं होती, मीन्स आपने यहाँ पर जो भी कोड लिखा है वो यहाँ पर आके एग्जीक्यूट हो जाएगा, राइट, और इसको इस कोड की जो भी आउटपुट आएगी, इनपुट आएगी, वो आप इस इस ब्रैकेट के बाहर नहीं यूज कर सकते, राइट। ये इसके ये इसका एक प्रॉब्लम है। अब इस ये एक प्रॉब्लम तो है ऑफ कोर्स। अगर लेट से अगर मुझे ये सम, जो मुझे यहाँ पे सम का आंसर मिला है जो कि अभी फाइव आया है, वो फाइव मैं कहीं यूज़ करना चाहता हूँ तो मैं उसको यूज़ नहीं कर पाऊंगा, तो फिर क्या फ़ायदा हमें function सीखने का, बिकॉज function में आपको मैंने इनिशियली बताया था function is a reusable code, okay, जो कि कोई टास्क परफॉर्म करता है, राइट। तो अब हम क्या कर सकते हैं, हमारे पास एक और टाइप आ जाती है जिसमें हम कीवर्ड यूज़ करते हैं रिटर्न, ओके, और जो कुछ भी हम रिटर्न करवाना चाहते हैं x प्लस लेट से वाई, देखें यहाँ पर, तो अब अगर इस function की डेफिनेशन पे आए डेफिनेशन पे आएंगे, ठीक है, x प्लस वाई, आप देखें ये रिटर्न करा रहा है, राइट। इसको आप अगर दोबारा से रीलोड करेंगे ना तो आपके पास ये प्रॉब्लम नहीं आएगा, लेकिन अब आप दोबारा से रन करें, ठीक है, और इसको आप कंसोल ना करें, इसको जस्ट आप प्रिंट करें, तो अब देखें आपके पास कुछ नहीं आ रहा। लेकिन अब ये क्या कर रहा है, यहाँ पर ये function आ रहा है और यहाँ पर एक लॉजिक परफॉर्म हो रही है, ठीक है। सो अगर आपको ये समझ नहीं आ रहा तो आप यहाँ पर let sum is equal to x plus y कर लें, राइट, और ये सम आप इसको यहाँ पर रिटर्न करवा दें, राइट। अब ये एक ना वैल्यू रिटर्न कर रहा है, इन दोनों का सम रिटर्न कर रहा है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पर आ जाएंगे और एक और वेरिएबल क्रिएट करेंगे, ओके। सो लेट्स से Result, okay, result is equal to sum, ठीक है। अब ये जो function है ना, ये अब आपको एक वैल्यू रिटर्न करके दे रहा है और वो क्या होगा, वो एक नंबर होगा, राइट, वो एक नंबर होगा। इसको सेव करें, ओके, और आप यहाँ पर आके इस कंसोल कर लें, कंसोल डॉट लॉग। अब आप इस रिजल्ट को रिजल्ट, ओके, और यहाँ पर आप आ जाएं और इधर आ जाएं और इसको आप यहाँ पर सेव कर दें, ओके। दोबारा से आप करें तो देखें रिजल्ट क्या आएगा, फाइव आ गया, ठीक है। अब इसका फ़ायदा ये है कि जो भी ये function आपको रिजल्ट दे रहा है ना, अब आप इस function को जहाँ भी कॉल करेंगे वहाँ पर आपको ये वैल्यू रिटर्न करके दे रहा है। तो अगर आपको वो वैल्यू कहीं पर चाहिए होगी तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं, राइट, आप उसको यूज़ कर सकते हैं, इसका फ़ायदा ही है। इसके अलावा एक और चीज़ बताता चलूँगा, मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर आप आर्गूमेंट में कुछ भी पास कर सकते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखें एक और पैरामीटर z कर लें, ठीक है, या आप नेम्स लिख लें, ठीक है, नेम्स। अब यहाँ पर आप इसको एरे भी पास कर सकते हैं इस तरह से, नेम्स आसिफ, राइट, यहाँ पर आप आ जाएं काशिफ, ठीक है। तो ये देखें पूरी एरे आपने पास कर दी है। अब एक और चीज़ बताता चलूँ, वो ये कि यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि आप सिर्फ नंबर्स ही रिटर्न करवा सकते हैं। अब आप इसको एरे रिटर्न करवा रहे हैं, देखें ये आपने पूरी एरे रिटर्न के लिए करवा दी। दोबारा से सेव करें, अब आपके पास क्या रिटर्न होके आ रही है, एरे रिटर्न होके आ रही है, ठीक है। सिमिलरली आप यहाँ पर इज लॉगिन कर लें, ठीक है, इज लॉगिन, और यहाँ पर आप आके इसको एक और पैरामीटर पास करें फॉल्स, ओके, ये फॉल्स, राइट। और यहाँ पर अब आप सम में अब जो रिजल्ट आएगा यहाँ पर आप इसको इज लॉगिन कर रिटर्न करवाते हैं, सेव करें, जो भी वैल्यू आ रही है, ठीक है, उसको हम रिटर्न करवा रहे हैं। यहाँ पर देखें अब आपके पास फॉल्स आ गया। सिमिलरली अब आप यहाँ पर आ जाएं और इसको आप रिटर्न टाइप में ऑब्जेक्ट भी रिटर्न करवा सकते हैं, नेम, ओके, फॉर एग्जांपल यहाँ पर आ जाए नेम, और नेम में आप यहाँ पर कर दें Asif Taj, okay, T A J, आप यहाँ पर आ जाएं एज, और एज आप इसको कर दें ट्वेंटी फोर। दोबारा से सेव करें और सेव करने के बाद दोबारा से रन करें, ठीक है, सेव करें, दोबारा से हम रन करें तो यहाँ पर देखें आपके पास पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट अब आपके पास रिटर्न हो गया, ठीक है। तो जितना भी आप code करते हैं उसको आप दो तरह से यूज़ कर सकते हैं। एक, आप उस function को कॉल कर लें और अगर आपको रिटर्न करवाने, अगर आपको रिटर्न में कोई वैल्यू नहीं चाहिए तो आप रिटर्न मत यूज़ करें, ठीक है, ये इस तरह से काम करेगा। लेकिन अगर आपको रिटर्न करवा रहे हो तो फिर उस रिटर्न को आपको एक वेरिएबल में असाइन करना होगा, होल्ड करना होगा, ठीक है। जब आप उसको होल्ड कर देंगे, उसको वैल्यू असाइन कर देंगे, ठीक है, तो वो आपके पास आ जाएगी, उस वेरिएबल में स्टोर हो जाएगी। जिस तरह से हमने अब देखें ये सिंपली यहाँ से आया, इस यहाँ पर आया, इसने यहाँ से एक ऑब्जेक्ट रिटर्न करवा दिया, वो ऑब्जेक्ट यहाँ पर आएगा, ठीक है, और ऑब्जेक्ट की वैल्यू इस वेरिएबल को असाइन हो जाएगी। दोबारा से सेव करें, रन करें, ये देखें आपके पास आ गया। अब इस रिजल्ट के थ्रू अब आपको जो भी वैल्यू यहाँ से रिटर्न हुई थी ना, नेम या एज, वो भी आप प्रिंट करवा सकते हैं। सेव करें, दोबारा से रन करें और ये आपके पास आसिफ ताज आ गया, ठीक है।
सिमिलरली आप कुछ भी रिटर्न करवा सकते हैं, एरे, ऑब्जेक्ट्स, जो भी आपका दिल करता है, राइट। यार सो ये था अबाउट functions के। हमारे पास दो टाइप के functions होते हैं, एक वॉइड और एक जिनकी रिटर्न टाइप होती है। रिटर्न टाइप में मींस आपको वो डेटा कुछ रिटर्न करवा के देंगे और उस डेटा को आप जहाँ पे भी function को कॉल करेंगे आप उसको एक वेरिएबल में असाइन कर देंगे तो आप उसको यूज़ कर सकते हैं, राइट, जहाँ पर आपको ज़रूरत होती है। दूसरे हमारे पास वॉइड functions होते हैं जो कि सिर्फ बॉडी के अंदर जितनी भी लॉजिक होती है उसको परफॉर्म करते हैं, उसके ऊपर जितना भी आपने काम किया होता है वो उसको परफॉर्म करने के लिए होता है। दोनों की अपनी इंपॉर्टेंस है, दोनों को हमने कब यूज़ करना है ये हमारी रिक्वायरमेंट के ऊपर डिपेंड करता है JavaScript में, ठीक है, JavaScript या किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में, और ये हमारी रिक्वायरमेंट के ऊपर डिपेंड करता है। और जो रिक्वायरमेंट जिस तरह का function फुलफिल करेगा हम उस तरह के function को यूज़ कर लेंगे, राइट। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। इसके अलावा आप मेरा WhatsApp का चैनल, Facebook का ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। So thank you so much for watching this video and I will see in the next one. Bye bye.